नमस्कार, Simplified Vedic Astrology channel पर आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं तमुश्री और आज के इस Video में हम लोग Venus transit in Virgo sign with Ketu, इसके बारे में फर्स्ट हम एनालिसिस देंगे और उसके बाद आप सभी लग्ना वालों के लिए प्रेडिक्शन दूंगी इस Video पे। Video का टाइम स्टैम्प इस Video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड इस Video के कमेंट सेक्शन पर अवेलेबल है, तो आप लोग अपने अपने लग्ना यानी असेंडेंट वाइज इस Video को आप लोग चेक कीजिए। इस Video को मैंने स्ट्रिक्टली असेंडेंट वाइज ही बनाया है, ठीक है। और इससे पहले कि मैं इस Video को शुरू करूं, अगर आप लोग मेरे channel पर कोई भी नए व्यूअर्स हैं एंड अभी तक आप लोगों ने मेरे channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड नोटिफिकेशन यानी बेल आइकन को प्लीज़ ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई भी नया Video बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। तो चलिए आज के टॉपिक पर बात करना शुरू करते हैं। देखिए, थर्ड नवंबर 2023 में वीनस Virgo साइन पर एंटर करने वाले हैं एंड वीनस थर्टीथ नवंबर 2023 तक Virgo साइन पर ट्रांजिट करने वाले हैं। तो क्योंकि ऑलरेडी Virgo साइन पर KETU मौजूद है ट्रांजिट वाइज, तो यहाँ पर आपके Virgo साइन पर वीनस KETU कंजंक्शन बन रहा है ट्रांजिट के हिसाब से। तो एक तरफ वीनस है जो कि लग्जरी को रिप्रेजेंट करता है, जो कि arts, media, creativity, relationship, romance, pleasure, good amount of name, fame, recognition, vehicle और जितने भी लाइक प्लेजर गिविंग मटेरियल्स है वो सभी चीज़ जो है वो वीनस रिप्रेजेंट करता है। वीनस वेल्थ भी है। अब उसके ऑपोजिट में है KETU। KETU जो है वो एक मोक्षकारी प्लैनेट है। KETU एक मंक यानी एक सन्यासी जैसा है, जिसका मटेरियल रेलम से, मटेरियल चीज़ों के साथ उसका कोई भी अटैचमेंट नहीं है। तो इसी वजह से KETU मोक्षकार का है। KETU हेडलेस है, तो KETU सिर्फ बॉडी है जिसका कोई डिज़ायर नहीं है, क्योंकि उसके साथ दिमाग अटैच्ड नहीं है। तो जब भी वीनस एंड KETU कंजंक्शन पे आते हैं तो कहीं ना कहीं एक पुल एंड पुश, एक लाइक एक दो ऑपोजिट फोर्स एक साथ आ रहे हैं। यानी कहीं ना कहीं वीनस, यानी आप जब भी वीनस के पास जाने की कोशिश करेंगे तो तब KETU आपको पीछे से खींचेगा, और जब आप KETU के पास जाने की कोशिश करेंगे वीनस आपको खींचेगा। यानी कहीं ना कहीं एक डिससेटिस्फैक्शन क्रिएट होता है इंसान के अंदर, कहीं ना कहीं एक बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट होता है। ऊपर से वीनस खुद Debilitated है Virgo साइन पर। अब वीनस अब जब Virgo साइन पे आते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल और लॉजिकल बन जाते हैं, क्योंकि क्योंकि Virgo साइन जो है वो मर्क्यूरी रूल करते हैं। तो जब मर्क्यूरी रूल करते हैं Venus sign, I mean Virgo sign को, तो मर्क्यूरी हमारा एनालिटिकल लॉजिकल माइंड है।
और KETU जो है वो क्रिटिकल, क्रिटिकल थिंकिंग को रिप्रेजेंट करता है। KETU बहुत ही एक्चुअली KETU क्रिटिसिज्म को भी रिप्रेजेंट करता है। तो इस वजह से सबसे पहले आप लोग देखेंगे कि आप लोग अपने रिलेशनशिप के प्रति, अपने कर्मों के प्रति, क्योंकि Virgo साइन नेचुरल कालपुरुष कुंडली में आपके सिक्स्थ हाउस पे फॉल करता है, जो कि हमारे कर्मों को, हमारे daily work life, daily work routine को रिप्रेजेंट करता है, हमारे एनिमीज को रिप्रेजेंट करता है, ऑब्स्टिकल्स को रिप्रेजेंट करता है, हेल्थ को, इलनेस को, डिजीजेस को रिप्रेजेंट करता है। बट सेल्फलेस सर्विस को, यानी एनजीओ टाइप जो वर्क होता है, जो ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं, उनको भी रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर सबसे पहले, क्योंकि ओरिजिनल कालपुरुष कुंडली में वीनस सेवेंथ हाउस यानी मैरिज, पार्टनर, रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करता है, वो ओरिजिनल कालपुरुष कुंडली के हिसाब से वो सिक्स्थ पोजीशन यानी Virgo साइन पर है। तो आप लोग अपने रिलेशनशिप में सबसे ज़्यादा इस वक्त डिटैचमेंट फील करेंगे। कहीं ना कहीं आपको सैक्रिफाइस करना पड़ेगा एक दूसरे के साथ, आ, कोई ना कोई आपको समझौता करना पड़ेगा और तभी जाके आप अपने पार्टनर के साथ सही तरह से रह पाएंगे। नहीं तो आप लोग, आप अपने पार्टनर को क्रिटिसाइज़ करेंगे, आपके पार्टनर आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे। कहीं ना कहीं आप दोनों ही एक दूसरे का जो कर्मा है उसको आप लोग क्रिटिसाइज़ करेंगे। आपको लगेगा कि ये काम अगर इस तरह से करेंगे तो बेहतर होगा, आपके पार्टनर को लगेगा कि वो सेम काम कोई और तरीके से करेंगे तो वो बेहतर होगा। तो इस वजह से अनबन होने के चांसेस, आर्ग्यूमेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है इस दौरान। और साथ ही में इस वक्त क्या होगा कि देखो, क्योंकि अगर आप सच्चा प्यार करते हो, रहना चाहते हो अपने पार्टनर के साथ, झगड़े को अवॉइड करना चाहते हो, तो कहीं ना कहीं आपको समझौता करना पड़ेगा। तो ये वीनस का एक बहुत ही प्रैक्टिकल अप्रोच है कि आप लोगों को समझौता करना सिखाए, एक दूसरे के साथ रहना, प्रैक्टिकल एक दूसरे के साथ रहना सिखाए, प्रॉब्लम्स का सामना वो करवा करवा के, लाइक रिलेशनशिप में हमेशा तो अच्छा चीज़ नहीं आता है, अच्छा बुरा दोनों, दोनों ही वक्त आता है। तो वीनस इस वक्त आपको सिखाएंगे कि जब रिलेशनशिप के अंदर कोई बुरा वक्त चलता है, जब आप लोगों में अनबन होती है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियंस होते हैं, तो तब आप लोग किस तरह से एक दूसरे के साथ रह सकते हो। ये एक टेस्ट है और ये टेस्ट बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होने वाला है because of the presence of KETU. अभी देखो, क्योंकि सिक्स्थ हाउस यानी Virgo sign health, illnesses, diseases including healing को भी रिप्रेजेंट करता है, तो यहाँ पर जो लोग गाड़ी चलाते हो या फिर बहुत ज़्यादा शार्प ऑब्जेक्ट के साथ काम करते हो, बहुत ही रिस्क ओरिएंटेड काम करते हो, फिजिकली बहुत ज़्यादा एक्टिव हो अपने वर्क स्पेस पे, तो आप लोगों को अपने हेल्थ को संभाल के रखना पड़ेगा। अपने हेल्थ की तरफ आप लोग ध्यान दीजिए, नहीं तो प्रॉब्लम हो सकता है। स्पेसिफिकली क्योंकि वीनस जो है वो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को रिप्रेजेंट करता है। ओके, तो यहाँ पर आपको अगर आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप उसको हील करने की कोशिश कीजिए, डॉक्टर के पास जाइए, इलाज करवाइए, ना तो उसमें आपको दिक्कत आ सकती है। और देखिए हेल्थ वाइज आपको कट, बर्न्स एंड ब्रूजेस आ सकते हैं, स्वेलिंग्स आ सकते हैं, क्योंकि ये सब KETU रिप्रेजेंट करता है। अगर तो अगर आप लोग खुद भी डॉक्टर्स हो तो आप लोग देखेंगे कि इस वक्त हो सकता है कि अगर आप लोग सर्जेंट हो तो ऑपरेशन ज़्यादा करना पड़ेगा इस वक्त। तो अगर आप लोग डॉक्टर्स हो, नेचुरल हीलर्स हो, तो इस वक्त आप लोगों को अपने करियर में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट दिखाई देगा। अगर आप लोग नेचुरली बहुत ही सेल्फलेस काम करते हो, जैसे आप लोगों का कोई एनजीओ है या फिर आप लोग एनजीओज़ में कोई काम करते हो, आप लोग अगर मान लो कि नॉर्मली कोई काम करते हो बट साइड वेज आप लोग क्या करते हो कि कोई ना कोई समाज सेवा ऐसा कोई आप काम करते हो, तो आप लोगों को इस वक्त इसका जो नेगेटिव इफेक्ट है इस कंजंक्शन का, इस गोचर का, वो बहुत ही कम हद तक आपको दिखाई देगा। क्योंकि KETU को लगेगा कि ये तो ऑलरेडी समाज के लिए या फिर दूसरों के लिए सेल्फलेसली कुछ ना कुछ काम कर रहा है, तो इसको हम लोग कम तंग करेंगे। बट जो लोग सिर्फ सेल्फिश बन रहे हो उन लोगों के लिए टाइम बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट रहने वाला है, क्योंकि आपको सेटिस्फैक्शन नहीं आएगा कि भले ही आपके पास कितना ही क्यों ना आ जाए, चाहे वो मटेरियल वेल्थ हो, चाहे वो सक्सेस हो करियर में, कहीं ना कहीं आपको लगेगा कि ये ना वो आपको वो खुशी नहीं दे पा रहा है जो आप आपने एक्सपेक्ट किया था। तो ये एक दिक्कत इस वक्त आएगा। तो बेस्ट है कि आप लोग सबसे पहले अगर आप लोगों को रेमेडी करना है तो वीनस का रेमेडी है कि आप लोग देवी गौरी और देवी लक्ष्मी की पूजा कर सकते हो, क्योंकि ये दोनों जो देवियां हैं वो वीनस के साथ कनेक्टेड है। ओके, और अगर आप लोगों को KETU के वजह से भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं तो आप लोग लाइक भगवान गणेश जी की पूजा कर सकते हो, क्योंकि भगवान गणेश जी जो है वो KETU के साथ कनेक्टेड है। अभी आ, देखो धनतेरस भी आ रहा है सामने, तो आप लोग एक साथ लक्ष्मी गणेश जी की पूजा कर सकते हो, माँ पार्वती यानी माँ गौरी और भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो। तो ये जो कॉम्बिनेशंस में अगर आप लोग पूजा करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट दिखाई देगा। और अगर पॉसिबल है तो माँ गौरी, भगवान गणेश और भगवान लक्ष्मी, इन तीनों की ही आप लोग पूजा कर सकते हो। और अगर मान लो कि आप लोग पूजा नहीं कर सकते हो, कोई मंत्र जाप नहीं कर सकते हो, फाइन, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप लोग बस चीज़ें एज इट इज़ जो जैसा है वैसा ही आप लोग उसको एक्सेप्ट करके लॉजिकली चीज़ों को समझने की कोशिश करो, लॉजिकल अप्रोच लो अपने के अपने रिलेशनशिप में, क्योंकि लाइक Venus Virgo साइन पर लॉजिकल बन जाते हैं, बहुत ज़्यादा डिसिप्लिन्ड बन जाते हैं, ऑर्गेनाइज्ड बन जाते हैं। तो अगर आप लोग नेचुरली अपने अप्रोच में कि किस तरह से आप लोग बिहेव कर रहे हो, अगर आपका बिहेवियर बहुत ही ज़्यादा नेचुरल है, बहुत ही ज़्यादा लॉजिकल है, आप लोग रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो बैठ के उसको लॉजिकली समझाने की कोशिश कर रहे हो instead of arguing with each other, तो यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ओके, मेडिटेशन से यहाँ पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है क्योंकि ये मेडिटेशन वाला साइन है ही नहीं। आइदर आप लोग जो पूजा पाठ है, जो जो भी मैंने कहा वो कर सकते हो, और ना तो लॉजिकल अप्रोच लेना स्टार्ट कर दो, ना तो प्रॉब्लम होगा, ठीक है। और हड़बड़ी में कोई आपको काम नहीं करना है। अगर आपको किसी बात से बहुत ज़्यादा परेशानी हो रहा है, अगर आपको डिससेटिस्फैक्शन लग रहा है, तो आप थोड़ा टाइम लो, थोड़ा टाइम लो और किसी भी चीज़ को, चाहे वो रिलेशनशिप हो, चाहे वो अगर आपको ऐसा भी लग सकता है कि आप जहाँ पर काम कर रहे हो आपको अच्छा नहीं लग रहा है, आपको जॉब चेंज करना है, तो अगर ऐसा कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो सडन कोई डिसीजन मत लो, थोड़ा सोचो, चार पाँच दिन, छः दिन, सात दिन, आठ दिन, थोड़ा टाइम लो, अपने आप में रहकर चीज़ों को लॉजिकली समझने की कोशिश करो, तभी आपको प्रोमिनेंट आंसर मिलेगा, अदरवाइज नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये मैंने ट्रांजिट का एनालिसिस पार्ट मैंने आप लोगों को बता दिया है। अभी हम लोग असेंडेंट वाइज प्रेडिक्शन Video पर चलते हैं। तो अगर आप लोगों का लग्ना यानी असेंडेंट Aries यानी Mesh है, तो वीनस आप लोगों के लिए आपके सेकंड हाउस एंड आपके सेवेंथ हाउस के रूलर है। वीनस आपके सिक्स्थ हाउस पर Virgo साइन पे KETU के साथ ट्रांजिट कर रहे हैं इस वक्त, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप लोग अपने आ, कोई भी रिलेशनशिप में हो, और ना तो अगर आप लोग मैरिड हो, ना तो बिजनेस आप लोग पार्टनरशिप में करते हो, तो आपको बहुत ही केयरफुल बनना पड़ेगा। यहाँ पर आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं, यहाँ पर आर्ग्यूमेंट्स हो सकते हैं, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको लॉजिकल अप्रोच लेना पड़ेगा कि अगर आपको लग रहा है कि आपके बिजनेस पार्टनरशिप में कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो प्रॉब्लम क्या है, लॉजिकली चीज़ों को समझने की कोशिश करो, लॉजिकली चीज़ों को हैंडल करने की कोशिश करो। अगर रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है because कि आप लोग बहुत आइदर आप लोग ध्यान नहीं दे रहे हो अपने रिलेशनशिप में, और नहीं तो शायद आ, कोई अंदर से ही डिससेटिस्फेक्शन आ रहा है ड्यू टू सम रीज़न, तो यहाँ पर सडनली अपने रिलेशनशिप में ब्रेकअप या फिर कोई भी उल्टा सीधा डिसीजन लेने से पहले थोड़ा आप लोग टाइम ले लो, समझने की कोशिश करो कि अगर डिससेटिस्फैक्शन है तो उसका रीज़न क्या है, और अगर कोई और प्रॉब्लम चल रहा है तो उसका कोई लॉजिकल सोल्यूशन अवेलेबल है कि नहीं। अगर है तो पहले उन चीज़ों को समझने की कोशिश करो, करने की कोशिश करो। अगर फिर भी प्रॉब्लम्स आ रहे हैं तो वो आपकी डिसीजन है।
यहाँ पर आपको अपने हेल्थ की तरफ स्पेसिफिकली आपके परिवार के परिवार में जो भी मेंबर्स है और आपके पार्टनर के हेल्थ की तरफ आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। और साथ ही में आपके daily work life, daily work routine में इस वक्त कोई ना कोई, चाहे कितना भी आपको प्रमोशन मिले या फिर रिकॉग्निशन मिले या फिर कुछ भी हो, कहीं ना कहीं आपको ऐसा फील हो सकता है कि आ, लोग आपको शायद क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, आप दूसरों के एक्शंस को क्रिटिसाइज़ कर रहे हो, आपको अच्छा नहीं लग रहा है, करियर में आपको एक नया बदलाव की ज़रूरत है, आप लोग करियर चेंज करना चाहते हो। अगर ऐसा हो रहा है तो भी मैं आप लोगों को सजेशन दूंगी कि सडनली अपने करियर को चेंज करने के बारे में सोचिए मत, क्योंकि ये हो सकता है कि एक टेम्पोररीली आपके दिमाग के अंदर एक डिससेटिस्फैक्शन क्रिएट हो रहा है। जैसे ही ये गोचर चला जाएगा तब आपको शायद अच्छा लगने लगेगा, और वो इस वजह से होगा क्योंकि वीनस फिर Libra साइन पर एंटर करेंगे, KETU से दूर। तो इस वजह से क्या होगा कि हो सकता है कि ये एक एक टाइम है जहाँ पर आपको ऐसा फील हो रहा है टेम्पोररीली, उसके बाद चीज़ें जो है वो ठीक हो जाएंगे। पर हाँ, जिन लोगों के लाइफ में इस वक्त ब्रेकअप्स होना ही है, मैंडेटरी है, जो रिलेशनशिप्स टॉक्सिक है, जो पार्टनरशिप अच्छे नहीं है, उनमें एक प्रोमिनेंट ब्रेकअप्स आने के चांसेस है। और हाँ, अगर आपको अपने रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में या फिर बॉडी में किसी भी पार्ट में आप लोगों को स्वेलिंग्स हो रहा है, कट्स आ रहे हैं, बर्न्स आ रहे हैं, ब्रूजेस आ रहे हैं, या फिर कोई भी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन रिलेटेड अगर कोई भी इशू है, इमीडिएटली डॉक्टर के पास जाइए, उसका इलाज कीजिए। अदरवाइज़ ये आगे चलकर या फिर during the time of transit ये आपको प्रॉब्लम दे सकता है। ओके, तो देखो ओवरऑल, बट हाँ, अगर आप लोग ऑलरेडी एनजीओज़ के साथ कनेक्टेड हो या फिर सेल्फलेस कोई भी काम करते हो, आप लोग डॉक्टर्स हो, नेचुरल हीलर्स हो, आप लोग लाइक एनिमल डॉक्टर हो, या फिर नेचुरली आप लोग दूसरों के लिए, समाज के लिए काफ़ी हेल्प करते हो, कुछ ना कुछ अच्छे अच्छे काम करते हो, तो यहाँ पर ये इन ये जो नेगेटिव इफेक्ट्स है वो काफ़ी कम आपको दिखाई देगा। क्योंकि नेचुरली फिर आप क्या कर रहे हो, आप KETU KETU के साथ ऑलरेडी कनेक्टेड हो, क्योंकि KETU जो है वो सेल्फलेस एक्टिविटीज़ को रिप्रेजेंट करता है। तो आप लोग ऑलरेडी KETU को यहाँ पर प्लीज़ कर चुके हो, सिर्फ आपको वीनस की तरफ ध्यान देना है। तो यहाँ पर अगर आप लोग लॉजिकल अप्रोच लोगे या फिर क्योंकि वीनस के साथ देवी गौरी और देवी लक्ष्मी कनेक्टेड है, तो यहाँ पर आप इन दोनों देवी की पूजा कर सकते हो। देखो, क्योंकि इस वक्त वीनस एंड KETU एक साथ है, तो इस वक्त आप लोग सबसे ज़्यादा जो इफेक्टिव होगा वो है लाइक आइदर आप लक्ष्मी और गणेश जी की पूजा करो, क्योंकि माँ लक्ष्मी वीनस के साथ कनेक्टेड है एंड भगवान गणेश जी जो है वो KETU के साथ कनेक्टेड है, और सामने धनतेरस भी आ रहा है, तो ओवरऑल प्रॉस्परस, लाइक ओवरऑल जो भी हैप्पीनेस है, अबंडेंस है, सक्सेस के लिए आप लोग इस वक्त माँ लक्ष्मी एंड भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो, नहीं तो माँ गौरी और भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो, नहीं तो इन तीनों देवी एंड देवता को एक साथ पूजा कर सकते हो। और नहीं तो आपको लॉजिकल बनना पड़ेगा, रैंडम कोई भी एक्शन आप लोग नहीं ले सकते हो, ठीक है। और अगर आपको डिटैचमेंट फील हो रहा है तो उसको समझने की कोशिश करो कि डिटैचमेंट का वजह क्या है। और अगर आप लोग सिंगल हो, आपके पार्टनर पार्टनर के साथ प्रॉब्लम हो रहा है, आपको लग रहा है कि शायद ये रिलेशनशिप काम नहीं कर रहा है, तो हो सकता है कि जब KETU का आई I mean mean, जब वीनस के ये ट्रांजिट चला जाएगा तो तब आपका ये जो इमोशन है वो चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको थोड़ा टाइम लेकर कोई भी डिसीजन लीजिए, वो आपकी लाइफ है, आपका डिसीजन है, आपका चॉइस है, बट थोड़ा टाइम लेकर सोच कर फिर फिर डिसीजन लीजिए, यही बोल रही हूँ, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को मेरे ये वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का असेंडेंट Taurus यानी Vrishabha है तो वीनस आप लोगों के लिए आपके असेंडेंट एंड आपके सिक्स्थ हाउस के रूलर है एंड वीनस आपके फिफ्थ हाउस पर Virgo साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं विथ KETU, क्योंकि ट्रांजिट वाइज इस वक्त KETU Virgo साइन पर ही है। तो देखो इस वक्त अगर आप लोग स्पेसिफिकली स्टूडेंट हो तो आप लोगों को हो सकता है कि पढ़ाई के तरफ एक डिससेटिस्फैक्शन फील होगा, आप लोग क्रिटिसाइज करेंगे पढ़ाई के बारे में। अगर आपका बच्चा है, आप लोग पेरेंट्स हो, तो आप लोग इस वक्त अपने बच्चों के पढ़ाई की तरफ आप लोग लाइक बच्चों को ताना देंगे इस वक्त कि पढ़ाई नहीं करते हो, क्या कर रहे हो, कुछ नहीं होगा तुमसे। और ना तो बच्चों का कोई रैंडम एक्टिविटी की वजह से आप उनके ऊपर भड़क जाएंगे। इस वक्त नेचुरली क्योंकि fifth house love and romance को रिप्रेजेंट करता है, तो नेचुरली इस वक्त आप लोगों का रोमांस के प्रति उस उतना आप, आपका ध्यान नहीं होगा, क्योंकि सडनली आपके मन में एक डिटैचमेंट फील होगा। जो भी वीनस जो भी चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है उन सभी एस्पेक्ट की तरफ आपको एक, एक डिटैचमेंट फील होगा। तो इस वजह से आपका रोमांटिक लाइफ इस वक्त सफ़र कर सकता है। तो अगर आप लोगों को कोई रेमेडी करना है तो आप लोग भगवान लक्ष्मी एंड भगवान गणेश जी की पूजा कर सकते हो, और नहीं तो देवी गौरी और भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो, और नहीं तो आप लोग जो ये तीनों जो दो देवी एंड यानी माँ लक्ष्मी, भगवान गणेश जी और माँ गौरी, इन तीनों की ही एक साथ पूजा कर सकते हो। और अगर पूजा नहीं कर सकते हो और किसी रिलेशनशिप में हो, उसमें प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, तो थोड़ा आप लोग रुक जाओ। ये ट्रांजिट हमेशा के लिए नहीं है, ये एक टेम्पोररी ट्रांजिट है, ठीक है। तो थोड़ा आप लोग रुक जाओ। अगर आप लोगों को लग रहा है कि आप अपने रिलेशनशिप में सेटिस्फाइड नहीं हो तो देखो वीनस क्योंकि रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करता है, KETU डिटैचमेंट को रिप्रेजेंट करता है, तो हो सकता है कि एक टेम्पोररी डिटैचमेंट है। तो आइदर आप लोग थोड़ा टाइम लो और रियल जो भी कारण है, क्या रीज़न है, उसको समझने की कोशिश करो। और नहीं तो अगर रिलेशनशिप टॉक्सिक है तो ये एक परफेक्ट टाइम है जहाँ जब आप लोग अपने रिलेशनशिप को कट ऑफ करके एक नया लाइफ शुरू कर सकते हो।
अभी फिफ्थ हाउस जो है वो इन्वेस्टमेंट को रिप्रेजेंट करता है। इन्वेस्टमेंट यानी stock market, share market, bitcoin या फिर जो भी गैम्बलिंग होता है या फिर अप्स एंड डाउन्स, लाइक जब आप किसी शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट या फिर किसी और के बिजनेस में आप लोग पैसा डालते हो तो वो काइंड ऑफ गैम्बलिंग हुआ, क्योंकि आपको नहीं पता है प्रॉपरली कि आपको उसमें से अच्छा रिटर्न मिलेगा कि आपका पैसा डूबेगा। तो ऐसे टाइप के जो भी इन्वेस्टमेंट है उसको बहुत ही सावधानी से करने की कोशिश कीजिए, अदरवाइज आपका, आपके पैसों में लाइक वो डूब सकता है पैसा। तो अगर आप लोगों को लगता है कि प्रॉब्लम हो सकता है और आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप लोग किसी फाइनेंशियल एडवाइज़र से आप लोग एडवाइस ले सकते हो, और ना तो कुछ टाइम के लिए आप लोग रुक जाओ, प्रॉपर रिसर्च करो, उसके बाद अपना पैसा इन्वेस्ट करो। अगर आप लोग नेचुरली कंसल्टिंग, एडवाइजिंग, गाइडिंग ऐसे किसी भी या फिर टीचिंग ऐसे किसी बिजनेस में हो तो देखो बिजनेस की तरफ आपका फोकस इस वक्त हो सकता है, क्योंकि वीनस एक, एकदम से बहुत ज़्यादा लॉजिकल हो जाएंगे, लॉजिकल हो जाएंगे, डिसिप्लिन्ड ओरिएंटेड हो जाएंगे, ठीक है। तो आपके करियर फंड के लिए ये टाइम अच्छा है, बट हाँ इस वक्त आप लोग अपने प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल के साथ कोई आर्ग्यूमेंट में फंस सकते हो, क्योंकि आप लोग उनको क्रिटिसाइज़ करेंगे और न तो वो लोग आपको कुछ कहेंगे जो आपको पसंद नहीं आएगा। और क्यों, क्योंकि आपके फिफ्थ हाउस से वीनस एंड KETU, वीनस का जो एस्पेक्ट है ना वो आपके इलेवेंथ हाउस पे है, ठीक है। इलेवेंथ हाउस जो है वो आपके बड़े भाई बहन और आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल को रिप्रेजेंट करता है। तो देखो इस वक्त आर्ग्यूमेंट ना करके आप लोगों को लॉजिकली चीज़ों को हैंडल करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का असेंडेंट Gemini यानी मिथुन है तो वीनस आप लोगों के लिए आपके ट्वेल्थ हाउस एंड आपके फिफ्थ हाउस के रूलर है। वीनस आपके Virgo साइन पर यानी आपके फोर्थ हाउस पे KETU के साथ ट्रांजिट कर रहे हैं। तो सबसे पहले अगर आप लोग like home, land, real estate, car, restaurant business, food business या फिर interior home decoration, furniture business या फिर कोई भी लग्जरी आइटम रिलेटेड अगर कोई भी बिजनेस करते हो, sari, cloth, garment, fashion designing, perfume business या फिर अगर आप लोग पॉलिटिशियन हो या फिर आप लोग जैसे उसको क्या कहते हैं, गेमिंग या फिर कोई भी आप लोग बिजनेस कर रहे हो या फिर आप लोग कॉन्स्ट्रक्टर, आप लोग आप लोग लाइक बिल्डिंग्स बनाते हो, अगर कोई भी फोर्थ हाउस रिलेटेड कोई भी काम करते हो तो देखिए यहाँ पर हो सकता है कि आपके नीचे जो काम करते हैं उनके साथ आपका अनबन हो सकता है। आपके जो भी आ, लोग, आप जिन किसी भी लोगों के साथ काम करते हो, चाहे वो आपका कोवर्कर हो, चाहे वो आपका बॉस हो, मैनेजर हो, आपका सबॉर्डिनेट हो, उन सभी लोगों के साथ इंक्लूडिंग, क्योंकि फोर्थ हाउस आपके फैमिली को रिप्रेजेंट करता है, आपके परिवार वालों के साथ और आपके प्रोफेशनल लाइफ में आपके साथ जो भी लोग काम करते हैं उन सभी लोगों के साथ आपका एक आर्ग्यूमेंट होने के चांसेस है, because of the difference of opinion. Like आप लोगों का, आपका ओपिनियन अलग होगा और उन लोगों का ओपिनियन अलग होगा। आप उनको क्रिटिसाइज़ करेंगे, वो उल्टा आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे। आप लोग एक आइडिया दोगे, वो उनको पसंद नहीं आएगा, वो कुछ और ही आइडिया देंगे। क्योंकि वीनस एंड KETU का कंजंक्शन, जैसे मैंने एनालिसिस पार्ट पर मैंने कहा कि एक, एक डिससेटिस्फैक्शन क्रिएट करता है, जहाँ पर आपको अगर आपको एक साथ काम करना है तो आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, एक दूसरे को समझना पड़ेगा और एक दूसरे को ही कम ज़्यादा थोड़ा बहुत ही सही आपको सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं आपको अपने परिवार वालों का कोई एक बात सुनना पड़ेगा, तभी जाके वो आपकी कोई बात सुनेंगे। तो समहाउ एक बैलेंस आपको बनाना पड़ेगा, अदरवाइज बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट होने के चांसेस है और वो दोनों सेक्शंस पे ही होंगे, आपके पर्सनल लाइफ में भी होंगे और प्रोफेशनल लाइफ में भी होंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बहुत ही उल्टा सीधा काम नहीं करना है, बहुत ही सोच समझ करके काम करना है। स्पेसिफिकली अगर आप लोग गवर्नमेंट में काम करते हो, पॉलिटिकल फील्ड में काम करते हो, या फिर ऐसे किसी बिजनेस में हो जहाँ पर आप लोगों को काफ़ी सारे लोगों के साथ डील करना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि आप लोग मान लो कि कोई कोई, क्योंकि फोर्थ हाउस जो है वो गेमिंग को भी रिप्रेजेंट करता है, जो अपने कंप्यूटर लैपटॉप में बैठ कर सारा दिन गेम खेलते हैं उसी से पैसा अर्न करते हैं, तो उन लोगों के लिए एप्लीकेबल नहीं है। पर जो लोग बहुत सारे लोगों के साथ डीलिंग्स करते हैं उन लोगों के लिए एप्लीकेबल है। आपको हो सकता है कि आपका कोई रेस्टोरेंट बिजनेस है, आ, कोई आया, कोई कस्टमर आया और उनको आपका फूड पसंद नहीं आया और वो सडनली बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं आपके साथ, तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा सा बैलेंस बना के चलना पड़ेगा, ये इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज आपका नॉट ओनली पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम्स आएंगे, प्रोफेशनल लाइफ में भी प्रॉब्लम्स आएंगे। अगर आपको रेमेडी जानना है तो आप लोग देवी गौरी और भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो, आप माँ लक्ष्मी एंड भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो। और क्योंकि सामने धनतेरस भी है तो मैक्सिमम मुझे पता है कि लोग जो है स्पेसिफिकली जो हिंदू है वो लोग माँ लक्ष्मी एंड भगवान गणेश की पूजा करते हैं धनतेरस के टाइम पे, ताकि सुख शांति और समृद्धि जो है वो बढ़ सके हमारे लाइफ में। तो आप लोग ये कर सकते हो। और जो लोग पूजा पाठ नहीं कर सकते हो उन लोगों को मैं सिर्फ एक ही सजेशन दूंगी कि आप लोगों को चीज़ों को बहुत ही लॉजिकली हैंडल करना पड़ेगा। कोई भी इलॉजिकल काम आप नहीं कर सकते हो, इमोशन पे आकर, इमोशन पर बहकर कोई काम नहीं कर सकते हो, तब जाके प्रॉब्लम्स होंगे। ठीक है, मेनली यही है। तो I hope कि आप लोगों को मेरे ये वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का असेंडेंट यानी लग्ना Cancer यानी Karkat है तो वीनस आप लोगों के लिए आपके फोर्थ हाउस एंड आपके इलेवेंथ हाउस के रूलर है। वीनस आपके Virgo साइन यानी आपके थर्ड हाउस पर ट्रांजिट कर रहे हैं, जहां पर KETU ऑलरेडी प्रेजेंट है। तो देखिए वीनस एंड KETU का एक कंजंक्शन बन रहा है आपके थर्ड हाउस पे।
अब थर्ड हाउस जो है वो आपके यंगर सिबलिंग यानी आपके जो छोटे भाई बहन है, आपके जो फ्रेंड सर्कल है और आपके नेबर्स को यानी आपके पड़ोसियों को रिप्रेजेंट करता है। तो सबसे पहले आप लोग देखेंगे कि इन लोगों के प्रति आप लोग बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाएंगे। आप लोग आइदर इनसे आर्ग्यूमेंट करेंगे ना तो आप लोग इनको क्रिटिसाइज़ करेंगे उनके किसी एक्टिविटी की वजह से, और वो लोग भी सेम करेंगे। स्पेसिफिकली जो लोग सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हैं या फिर मीडिया रिलेटेड कोई भी काम करते हैं, आप लोग बहुत ज़्यादा फेमस हो, आपका ओपिनियन मैटर करता है, दूसरों को आप लोग इन्फ्लुएंस करते हो, इन्फ्लुएंशियल पीपल जो भी लोग हैं उनको बहुत ही ज़्यादा सोच समझ करके बात करने की ज़रूरत है। क्या बोल रहे हो, क्या आपका लाइक जजमेंट दूसरों के तरफ या फिर स्पेसिफिक कोई इवेंट की तरफ आपका जजमेंट क्या है, क्या आप बात कर रहे हो, क्या बताने की, क्या समझाने की कोशिश कर रहे हो, आइदर बहुत ही सोच समझ करके क्लियर कट आप लोग कम्युनिकेट कीजिए, अदरवाइज लोग आपको गलत समझ सकते हैं, लोग आपको गलत समझ करके आपको क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं और आप भी सेम करेंगे। फर्स्ट आप लोग शुरू करेंगे क्योंकि ये थर्ड हाउस ऑफ कम्युनिकेशन है, तो अगर आप लोग कम्युनिकेट नहीं करेंगे तो वो शुरू नहीं होगा। सो फर्स्ट आप लोग ही कुछ शुरू करेंगे, उसके अगेंस्ट जो है वो दूसरे फिर बात करना चालू करेंगे। ये अगर मान लो कि आप लोग कोई भी arts, media, creativity, fashion, designing या फिर कोई भी आर्टिस्टिक कोई भी काम करते हो, जो भी विनुशियन इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड कोई भी काम करते हो, यहाँ पर एक सडन एक डिटैचमेंट हो सकता है, ठीक है, आ, कोई क्रिएटिव ब्लॉक इस वक्त आ सकते हैं। तो अगर आप लोगों को क्रिएटिविटी में ब्लॉक महसूस हो रहा है तो आप लोग मोस्ट डेफिनेटली इस वक्त भगवान गणेश जी की पूजा कर सकते हो, क्योंकि भगवान गणेश जी जो है वो KETU के साथ कनेक्टेड है। और अगर आप लोग स्पेसिफिकली भगवान गणेश का एक स्पेसिफिक फॉर्म है जिसको नृत्य गणपति कहते हैं, जो माघा नक्षत्र के साथ कनेक्टेड है, अगर उस स्पेसिफिक भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो तो वो एक्चुअली क्रिएटिविटी को रिप्रेजेंट करता है, तो वो आपको इस वक्त बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेंगे। अदरवाइज क्योंकि वीनस जो है वो माँ गौरी को रिप्रेजेंट करते हैं, माँ लक्ष्मी को रिप्रेजेंट करते हैं और आ, कुछ हद तक भगवान जो है वो माँ सरस्वती को भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि वीनस इटसेल्फ जो है वो देवियों को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि वो एस्ट्रोलॉजी में एक फेमिनाइन एनर्जी को रिप्रेजेंट करता है। तो इस वक्त आप लोग माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो, भगवान गणेश एंड माँ सरस्वती की पूजा कर सकते हो, माँ गौरी और भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो। तो जो लोग पूजा कर सकते हैं ये उन लोगों के लिए रेमेडी है, पर जो लोग पूजा नहीं कर सकते हो उन लोगों को मैं एक ही चीज़ कहूँगी कि आप लोग जो है वो वीनस का जो बीज मंत्र है उसको आप लोग जाप करना शुरू कीजिए, क्योंकि वीनस को स्ट्रॉन्ग करना इम्पॉर्टेंट है अगर स्पेसिफिकली आप लोग कोई भी क्रिएटिव फील्ड के साथ कनेक्टेड हो, ठीक है। और इस वक्त आपको बहुत ही सोच समझ करके बात करने की ज़रूरत है। अगर बात करना अच्छा नहीं लग रहा है तो मत बोलो, बट उल्टा सीधा मत बोलो बिना सोच समझ करके, वो इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। और दूसरों को आपको समझना पड़ेगा कि अगर आप दूसरों को क्रिटिसाइज़ करोगे तो उल्टा आपको भी क्रिटिसिज्म लेना पड़ेगा इस वक्त, ठीक है। तो मेनली यही है। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर कोई नए व्यूअर्स है एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए एंड डेफिनेटली मुझे कमेंट करके बताइए, ठीक है। Thank you so much for watching my video, thank you. तो अगर आप लोगों का असेंडेंट यानी लग्ना LEO यानी Singh है तो वीनस आपके सेकंड हाउस Virgo साइन पर एंटर करने वाले हैं, जहाँ पर KETU ऑलरेडी मौजूद है ट्रांजिट वाइज। तो देखिए वीनस एंड KETU का ये जो कंजंक्शन है ना वो आपके सेकंड हाउस पर बन रहा है। अब सेकंड हाउस आपके फैमिली को रिप्रेजेंट करता है, तो सबसे पहले यहाँ पर आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ आपका आर्ग्यूमेंट होने के चांसेस है। कहीं ना कहीं ऐसा लगेगा कि आप लोग जो भी बात करने की कोशिश कर रहे हो वो आपके फैमिली वाले आपको समझ नहीं रहे हैं। आपके फैमिली वालों को ऐसा लग सकता है कि आप उनकी बात को समझ नहीं पा रहे हो। कहीं ना कहीं एक अनबन होने की संभावनाएं हैं। साथ ही में क्योंकि सेकेंड हाउस आपके वेल्थ को रिप्रेजेंट करता है तो नो मैटर कि कितना आपके पास पैसा है नहीं है, कहीं ना कहीं एक डिटैचमेंट आपको लगेगा, एक डिससेटिस्फैक्शन आपको मिलेगा। अगर पैसा एनफ है आपके पास तो उसके प्रति आपका कोई लगाव नहीं रहेगा। अगर पैसों में दिक्कत चल रही है आपके लाइफ में तो वहाँ पर आपको डिससेटिस्फैक्शन और भी ज़्यादा आपको लगने लगेगा। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए रेमेडी वाइज आप लोग क्या करो कि प्लीज़ अगर पैसों की कमी की दिक्कत है तो आप लोग माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा करो, लक्ष्मी गणेश जी की पूजा करो आप लोग, क्योंकि माँ लक्ष्मी भगवान आई मीन माँ लक्ष्मी जो है वो दैत्य गुरु शुक्राचार्य के साथ कनेक्टेड है, यानी वीनस के साथ कनेक्टेड है, और भगवान गणेश जी KETU के साथ कनेक्टेड है। तो अगर इन दोनों की पूजा करेंगे, सामने धनतेरस भी आ रहा है, एक शुभ मुहूर्त है, तो यहाँ पर आपके लाइफ में कोई नया अपॉर्चुनिटी यहाँ पर आपको मिल सकता है। बट अगर आप लोग पूजा पाठ या फिर मंत्र जाप या सब नहीं कर सकते हो तो एटलीस्ट आप लोग वीनस का जो बीज मंत्र है उसका आप लोग जाप करो, क्योंकि वो ग्रह है, ठीक है, और वीनस जो है वो दैत्य गुरु है। तो आप अगर उनकी बीज मंत्र जाप करेंगे तो यहाँ पर वीनस को एक पावर मिलेगा, जिसके वजह से अगर आपके पैसों में कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पर वीनस आपको हेल्प कर सकते हैं।
ठीक है? और साथ ही में यहाँ पर आपको अपने फैमिली मेम्बर्स के प्रति थोड़ा सा आपको समझदार बनना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि उनके प्रति आपका कोई अनबन हो रहा है तो आप उनको समझ मतलब आप समझने की बिल्कुल भी कोशिश नहीं करोगे और अपनी ही बात को बोलते रहेंगे रिपीटेडली। आप उनकी बातों को, उनके जो पर्सपेक्टिव है, उनका जो पर्सपेक्टिव है, उनको भी समझने की कोशिश करो, क्योंकि यहाँ पर दोनों पक्ष के तरफ से कोई ना कोई सेक्रीफाइस की ज़रूरत है, कम ज़्यादा थोड़ा एडजस्टमेंट की ज़रूरत है। अदरवाइज़ यहाँ पर आपके फैमिली मेम्बर्स से हो सकता है कि आप लोग अपना घर छोड़ के किसी और जगह पे आप लोग जा सकते हो। हो सकता है कि आपके फैमिली मेम्बर्स में से कोई आपके घर को छोड़कर कहीं दूर कहीं पर जा सकता है, वो टेम्प्रेरी हो सकता है, बट आर्ग्यूमेंट होने के चांसेस है। अगर आप लोग अपना पैसा कहीं पर इन्वेस्ट कर रहे हो तो be very careful, suddenly influence में आकर और रैंडमली कोई डिसीजन मत लो पैसों के मामले में, ओके। और मान लो कि आप लोगों के लाइफ में ये सब कुछ भी नहीं हो रहा है, आपका करंट महादशा लॉर्ड, अंतर्दशा लॉर्ड बहुत ही अच्छा रिजल्ट इंडिकेट कर रहा है इस वक्त, कोई पैसों की कमी नहीं है, कोई फैमिली मेम्बर्स के साथ इशू नहीं है, कुछ प्रॉब्लम नहीं है, तो हो सकता है कि इस वक्त आपका स्पीच बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाएगा, जजमेंटल हो जाएगा, आप लोग बहुत ही ज़्यादा लोगों को जज करेंगे, आप लोग क्रिटिसाइज़ करेंगे, उसका टेंडेंसी इस वक्त आ सकता है, क्योंकि KETU जो है वो क्रिटिसिज्म को रिप्रेजेंट करता है। वीनस के साथ कंजंक्शन में वो आपके सेकेंड हाउस पर है, जहाँ पर वीनस Debilitated है। यहाँ पर हो सकता है कि आइदर आप लोग बहुत ही ज़्यादा लाइक अपने लग्जरी के लिए बहुत ज़्यादा पैसा खर्चा करेंगे, और न तो आपका लग्जरी की तरफ बिल्कुल भी अट्रैक्शन नहीं होगा। इनफैक्ट आप लोग अपने खुद का फेस, क्योंकि सेकेंड हाउस फेस को रिप्रेजेंट करता है, आपके अपीयरेंस, आपके फेस, किसी भी चीज़ के ऊपर आप लोग ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे। तो ये एक्सट्रीम, ये जो ऑपोजिट मैंने कहा, ये दोनों होगा, पर वो डिपेंड करेगा आपके लग्ना के ऊपर और आपके स्पेसिफिक चार्ट के ऊपर, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को मेरा ये Video एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर Video अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का असेंडेंट Virgo यानी Kanya है तो वीनस आपके लग्ना पे यानी आपके फर्स्ट हाउस पर ट्रांजिट कर रहे हैं, जहाँ पर ऑलरेडी KETU है। तो देखिए वीनस KETU का ये जो कंजंक्शन है वो आपके लग्ना पे बन रहा है। तो यहाँ पर क्या होगा कि आप बहुत ज़्यादा जजमेंटल हो जाएंगे, आप दूसरों को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करेंगे और दूसरे भी आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे, क्योंकि वीन क्योंकि वीनस का जो डायरेक्ट एस्पेक्ट है वो आपके सेवेंथ हाउस पे पड़ेगा। तो नॉट ओनली लोग आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे, आप भी लोगों को क्रिटिसाइज़ करेंगे। यहाँ पर क्या होगा कि अगर आप लोग रिलेशनशिप में हो तो सडन एक डिटैचमेंट महसूस होगा आपको रिलेशनशिप में। हो सकता है कि आपको लगेगा कि ये जो रिलेशनशिप है शायद ये वर्कआउट नहीं कर रहा है, शायद वो पहले ऐसा आपको अच्छा नहीं लग रहा है कि क्या हो रहा है, तो क्या आप लोग कंपैटिबल नहीं हो, तो अचानक से ये सब फीलिंग्स आ सकते हैं। क्योंकि वीनस जो है वो लव, पैशन, रोमांस, रिलेशनशिप, इन सब चीज़ को, बॉन्डिंग को रिप्रेजेंट करता है। वहीं पर KETU जो है वो डिटैचमेंट को रिप्रेजेंट करता है।
तो ये जो फीलिंग है ना, वो आइदर इस वजह से हो सकता है कि सच में आप लोग कंपैटिबल नहीं हो, और नहीं तो क्या होगा कि ये एक टेम्पोररी फीलिंग है जहाँ पर KETU कहीं ना कहीं आपको रिलेशनशिप में लॉजिकल बनने के लिए आपको बता मतलब इंडिकेशन दे रहा है, बट आपको वो समझना पड़ेगा। तो अगर आप लोग किसी टॉक्सिक रिलेशनशिप में हो, कोई ऐसा बिजनेस पार्टनरशिप में हो जो आपके लिए बिल्कुल भी फ़ायदा फ़ायदेमंद नहीं है, तो यहाँ पर आप लोग उनको कट ऑफ कर सकते हो। ये एक परफेक्ट टाइम है। बट आप लोग मान लो कि इससे पहले रिलेशनशिप बहुत अच्छा चल रहा था, कोई कॉम्प्लेक्स नहीं था, आ, कोई प्रॉब्लम नहीं था, कोई कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन नहीं था, सडनली ये सब अभी हो रहा है, तो आपको समझना पड़ेगा कि ये एक ट्रांजिट का एक टेम्पोररी इफेक्ट है, ये एक टेस्ट जैसा है जहाँ पर आप दोनों को ही रिलेशनशिप में एक दूसरे को समझना पड़ेगा, लॉजिकली एक दूसरे को समझना पड़ेगा, लॉजिकल अप्रोच लेना पड़ेगा, आर्ग्यूमेंट करने के जगह पर एक दूसरे को समझने के लिए आपको कोशिश करना पड़ेगा और आपको इस सिचुएशन को अच्छी तरीके से दिमाग शांत रखकर हैंडल करना है। लॉजिकली इसका एक जो भी प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन निकालना है, क्योंकि वीनस Virgo साइन पर बहुत ही ज़्यादा लॉजिकल बन जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड, डिसिप्लिन बन जाते हैं। तो यहाँ पर आपको ये अप्रोच लेना पड़ेगा, तभी जाकर जब आप लोग एक दूसरे को समझकर एक दूसरे के ज़रूरत के हिसाब से एडजस्टमेंट करने लगेंगे, तभी वो रिलेशनशिप और भी ज़्यादा उभर के आएगा। पर अगर आप लोग लाइक अच्छे लाइक नॉर्मली एक समझते हो कि रिलेशनशिप सिर्फ और सिर्फ अच्छा ही है, उसमें कोई नेगेटिव फेज़ नहीं आता है, अप्स एंड डाउन्स नहीं आते, तो यहाँ पर रिलेशनशिप कट ऑफ होने के चांसेस है। अब आप लोग अगर मैरिड हो, मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम चल रहा है या फिर बहुत ही लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप है, वहाँ पर अगर कोई प्रॉब्लम चल रहा है, आप दोनों एक दूसरे को छोड़ना नहीं चाहते हो बट प्रॉब्लम्स है, तो आप लोग दो रेमेडी इस वक्त कर सकते हो। आइदर आप लोग माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो, वो इन शॉर्ट आपके ओवरऑल प्रॉस्पेरिटी को एंड आपके ओवरऑल जो भी पैसों का भी जो अगर कोई प्रॉब्लम है या फिर बिजनेस में अगर कोई प्रॉब्लम है तो इन सभी सेक्शंस में आपको हेल्प करेंगे, इंक्लूडिंग आपके पर्सनल लाइफ में भी आपको हेल्प करेंगे। क्योंकि हम लोगों का ना एक मिसकंसेप्शन है कि माँ लक्ष्मी जो है वो सिर्फ धन संपत्ति की देवी है। एक्चुअली माँ लक्ष्मी जो है वो ओवरऑल प्रॉस्पेरिटी की देवी है, तो वो हमारे किसी भी एस्पेक्ट ऑफ लाइफ में हम लोगों को प्रॉस्पेरिटी दे सकते हैं, ये ये वो कर सकते हैं माँ लक्ष्मी, ठीक है। तो आप लोग आइदर ये कर सकते हो और नहीं तो एटलीस्ट वीनस का जो बीज मंत्र है वो आप लोग जाप करो, इससे भी वीनस जो है वो स्ट्रॉन्ग होगा और आपको सपोर्ट मिल सकता है आपके रिलेशनशिप में, आपके बिजनेस में। और अगर आप लोग स्पेसिफिकली बहुत ज़्यादा फेमस हो, कोई भी आर्टिस्टिक क्रिएटिव मीडिया इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो, तो यहाँ पर भी जब भी आप कोई बात करें या फिर कोई जजमेंट पास करें तो बहुत ही सोच समझ करके ये सब काम करें, अदरवाइज़ यहाँ पर प्रॉब्लम हो सकता है। लो अगर आप लोग क्लियर कट कम्युनिकेशन नहीं करेंगे तो दूसरे उसका ना, मान लो कि आपने पूरा सेंटेंस नहीं बोला, सिर्फ आधा सेंटेंस बोला और आधा आपने नॉर्मली उसको छोड़ दिया, तो हो सकता है कि वो आधे सेंटेंस में पब्लिक जो है वो और ही कुछ बैठा के वो कुछ और ही जज करने लगेंगे। तो पूरा क्लियर कट कम्युनिकेशन कीजिए, ठीक है, तभी आपको इस वक्त अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और प्लीज़ बी वेरी लॉजिकल, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को मेरे वीडियो एंड गाइडेंस बहुत ही अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank. तो अगर आप लोगों का असेंडेंट यानी लग्ना Libra यानी तुला है तो वीनस आपके Virgo साइन पर यानी आपके ट्वेल्थ हाउस पर ट्रांजिट करने वाले हैं, जहाँ पर KETU ऑलरेडी प्रेजेंट है। तो स्पेसिफिकली अगर आप लोग कोई भी स्पिरिचुअल पाथ में हो, जैसे आप लोग एस्ट्रोलॉजी सीखते हो या फिर एस्ट्रोलॉजर्स हो, आप लोग प्रैक्टिस करते हो, आप लोग टैरो कार्ड रीडर्स हो, कोई भी ऑल्टरनेटिव हीलिंग इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो, फॉर एग्जांपल आप लोग Ayurvedic medicine, Chinese medicine, sound therapy, massage therapy, acupuncture या फिर कोई भी ऑल्टरनेटिव हीलिंग, रेकी हीलिंग, ऐसे कोई भी ऑल्टरनेटिव हीलिंग इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो, या फिर आप लोग तांत्रिक्स हो, आप लोग तांत्रा प्रैक्टिशनर्स हो, आप लोग नेचुरली स्पिरिचुअल पाथ में हो, कोई सिद्धि पाना चाहते हो, ये टाइम परफेक्ट है। क्योंकि वीनस जो है वो इन ऑकल्ट एंड मिस्टिकल नॉलेजेस को, इन सिद्धियों को, तांत्रा को रिप्रेजेंट करता है। KETU भी सिमिलर चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। ये जब दोनों एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं ना, तब बहुत ही पावरफुल तांत्रिक सिद्धिस या फिर जो like occult and mystical knowledge के साथ कनेक्टेड होते हैं, जैसे astrologers, tarot card readers, reiki healers, इन इन चीज़ों, ये जो भी नॉलेज है, विजडम है, इसको बढ़ाने में आपको हेल्प करता है, नॉलेज सिद्धि पाने में आपको हेल्प करता है, आपको ऑकल्टिक पावर आपके अंदर बढ़ाने में ये जो कंजंक्शन है वो बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है, सपोर्ट कर सकता है, ठीक है। बट हाँ, ये जो ये जो है वो आपके साइकिक एबिलिटीज़ को भी बढ़ा सकता है। बट हाँ, ये एक ऐसा कंजंक्शन है जो आपके क्रिएटिविटी को ब्लॉक कर सकता है और एक सडन डिससेटिस्फैक्शन आपके दिमाग में ला सकता है अगर आप लोग मटेरियल चीज़ों की तरफ अट्रैक्टेड हो, क्योंकि वीनस जो है वो Pisces साइन में एग्जॉल्टेड है, तो कहीं ना कहीं वीनस का जो हायर स्टेट है ना वो स्पिरिचुअलिटी के तरफ है और डिवोशन को रिप्रेजेंट करता है वीनस हायर रेलम में और हायर स्टेट में, हायर पोजीशन में। KETU भी मोक्षकार का है और ट्वेल्थ हाउस जो है वो उसमें Pisces का एक हिडन एनर्जी होता है, क्योंकि ओरिजिनल कालपुरुष कुंडली में ट्वेल्थ हाउस में Pisces साइन फॉल करता है। तो ट्वेल्थ हाउस में Venus KETU कंजंक्शन आपको ट्रिमेंडस अमाउंट ऑफ अगर आप मतलब नॉलेज दे सकता है, ऑकल्ट एंड मिस्टिकल नॉलेज दे सकता है, आपको सिद्धि पाने में हेल्प कर सकता है, आपको स्पिरिचुअल पाथ में सक्सेसफुल होने के लिए आपको हेल्प कर सकता है। हो सकता है कि कोई गुरु आपको मिल जाए जो कि डिफरेंट एथनिक बैकग्राउंड से होगा, शायद वो डिफरेंट रिलीजन से बिलोंग करता है, कोई लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस से बिलोंग करता है, जो कि आपको बहुत ज़्यादा लाइक पावर्स दे सकता है, बहुत ज़्यादा आपको नॉलेज दे सकता है, हिडन नॉलेज आपको दे सकता है, क्योंकि ट्वेल्थ हाउस जो है वो हिडन एनर्जी के साथ कनेक्टेड है कहीं ना कहीं।
ठीक है। बट अगर आप लोग मटेरियल चीज़ें पाना चाहते हो तो ये टाइम आप लोगों के लिए डिफ़िकल्ट होने वाला है। नॉट ओनली मैं फॉर मटेरियल चीज़, बट अगर आप लोग देखो ट्वेल्थ हाउस के एकदम ऑपोजिट हाउस जो है वो सिक्स्थ हाउस होता है, तो डेफिनेटली आपके daily work life, daily work routine में अगर आप लोग स्पिरिचुअल पाथ के साथ कनेक्टेड नहीं हो तो क्या हो सकता है वहाँ पर आपको डिससेटिस्फेक्शन मिलेगा। आप लोग दूसरों को क्रिटिसाइज़ करेंगे, दूसरा आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे आपके वर्क स्पेस में, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की वजह से झमेला होगा वर्क स्पेस के अंदर। एनिमीज़ इस वक्त आपको बहुत ज़्यादा परेशान कर सकते हैं, खास करके कोई फेमिनाइन पर्सन, ठीक है, जो ये अब ये देखो फेमिनाइन पर्सन कोई मेल भी हो सकता है। मान लो कि कोई फीमेल है, वो तो फीमेल है ही, चलो वो वीनस है, बट कभी-कभी ना हम लोग देखते हैं कि कोई कोई लड़का होता है जो थोड़ा उसके अंदर एकदम मदरली नेचर होता है, थोड़ा मतलब बहुत ही केयरिंग नेचर का होता है, थोड़ा थोड़ा फीमेल एनर्जी है, ऐसा हम लोग को समझ में आता है उनके बिहेवियर से। तो कोई ऐसा इंसान भी इस वक्त आपके लिए एक कंपटीशन बन सकता है, ठीक है। अभी मैं किसी की इंसल्ट नहीं कर रही हूँ, प्लीज़ गलत मत समझना। मैं बस एनर्जी लाइक मेल बॉडी के अंदर फेमिनाइन एनर्जी के बारे में मैं एक, एक, एक एग्जाम्पल दे रही थी, ठीक है। तो कोई भी फेमिनाइन पर्सनालिटी इस वक्त आपके लिए एक बाधा बन सकता है, वो आपके वर्क स्पेस में कोई प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, ठीक है। तो देखो रेमेडी वाइज आप लोग क्या कर सकते हो कि अगर आप लोगों को मटेरियल चीज़ों में आपको सक्सेसफुल होना है या फिर आपके पैसों में दिक्कत है इस वक्त, तो आप लोग माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश यानी लक्ष्मी गणेश जी की पूजा कर सकते हो। आ, क्योंकि माँ लक्ष्मी जो है वो वीनस के साथ कनेक्टेड है। एक्चुअली देवी गौरी भी वीनस के साथ कनेक्टेड है और भगवान गणेश जो है वो केतु के साथ कनेक्टेड है। तो आप लोग अगर इनकी पूजा करेंगे तो डेफिनेटली इस वक्त आपको ओवरऑल प्रॉस्पेरिटी मिल सकता है और एटलीस्ट आपको हेल्प मिल सकता है। अगर आप लोग पूजा पाठ नहीं कर सकते हो तो एटलीस्ट वीनस का जो बीज मंत्र है वो आप जाप करना शुरू करो, तो इससे भी वीनस को पावर मिलेगा। एंड डेफिनेटली अपने घर का जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन है उसको आप लोग क्लीन रखो, क्लीन रखो, क्लियर रखो, उसको ऑर्गेनाइज्ड रखो। कोई भी अगर सामान है भी वहाँ पर तो उसको ऑर्गेनाइज्ड वे में रखो, वो इधर उधर बिखरा नहीं होना चाहिए, ठीक है। क्योंकि आपका जो वास्तु के हिसाब से घर का जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन है वो वीनस रूल करते हैं। तो अगर इस डायरेक्शन में कोई प्रॉब्लम है, दीवार में क्रैक्स है, तो यहाँ पर प्रॉब्लम होने के चांसेस है, ठीक है। उसको आप लोग ठीक करवाओ, उससे आपके ओवरऑल मनी सिचुएशन में भी इम्प्रूवमेंट आएगा।
ओके, तो आई होप कि आप लोगों को मेरे ये वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Scorpio यानी Vrishchik है तो वीनस आप लोगों के लिए आपके आपके सेवेंथ हाउस एंड आपके ट्वेल्थ हाउस के रूलर है। वीनस आपके इलेवेंथ हाउस Virgo साइन पर ट्रांजिट करने वाले हैं, जहाँ पर KETU ऑलरेडी प्रेजेंट है ट्रांजिट वाइज। तो देखो इलेवेंथ हाउस जो है वो आपके बड़े भाई बहन को रिप्रेजेंट करता है, आपका प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल को रिप्रेजेंट करता है, आपका ओवरऑल जो गेन्स है, सक्सेस है, अचीवमेंट है, लिक्विड कैश मनी है, इन चीज़ों को रिप्रेजेंट करता है। तो डेफिनेटली यहाँ पर आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल के साथ और आपके बड़े भाई बहन के साथ या फिर कोई ऐसा इंसान जो आप, जिनको आप अपना बड़ा भाई या फिर अपने बड़े बहन जैसा आप लोग मानते हो, इन लोगों के साथ इस वक्त प्रॉब्लम होने के चांसेस है। बिकॉज हो सकता है कि वो लोग आपको कुछ कह रहे हैं, आपका ओपिनियन उस पर्टिकुलर चीज़ की तरफ अलग है, तो because of the difference of opinion इस वक्त ये प्रॉब्लम्स, ये आर्ग्यूमेंट्स आएंगे। हो सकता है कि आपके वर्क स्पेस में आपको टीम वर्क करना है, एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट दिया गया है तो उस प्रोजेक्ट को कैसे करना है, एक स्पेसिफिक सेक्शन में आपका ओपिनियन एक है और दूसरों का ओपिनियन जो है वो अलग है, तो उस वजह से दूसरों के साथ प्रॉब्लम हो रहा है। या फिर पैसों के मामले में शायद आपने किसी को उधारी दिया था, वो नहीं लौटा रहे आपको पैसा, तो इन सभी चीज़ों की वजह से इस वक्त आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल के साथ, आपके बड़े भाई बहन के साथ आर्ग्यूमेंट होने के चांसेस है। अब इलेवेंथ देखो, टेंथ हाउस जो है वो आपका इमीडिएट बॉस है जिसको आप इमीडिएटली रिपोर्ट करते हो, बट इलेवेंथ हाउस जो है वो आपका जो बॉस का बॉस है, ठीक है, लाइक जिसको आप इमीडिएटली आप उनके साथ कांटेक्ट नहीं कर सकते हो, ऐसे टाइप के बॉसेस, ऐसे टाइप के अथॉरिटीज़ को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पर उनके साथ भी कुछ आप ऐसा अपने वर्क स्पेस में कर सकते हो जिसके वजह से उनके साथ आपका प्रॉब्लम चल रहा है। तो अभी वर्क स्पेस में बहुत ही ज़्यादा आपको केयरफुल होना है। अभी इलेवेंथ हाउस से जो वीनस का सेवेंथ एस्पेक्ट है वो आपके फिफ्थ हाउस में, तो अगर आप लोग एडुकेशन में हो, आप लोग स्टूडेंट हो, तो या फिर एडुकेशन की तरफ एक सडनली एक डिटैचमेंट आप लोग महसूस करेंगे, आपको पढ़ाई में अच्छा नहीं लग रहा है, सडनली आप पढ़ाई को ही क्रिटिसाइज़ करो कि ये मैं क्या पढ़ रहा हूँ, इसका क्या लॉजिक है, मतलब ये ऐसा एडुकेशन सिस्टम क्यों है, इस टाइप का इस वक्त आपके दिमाग के अंदर चीज़ें आएंगे। अगर आपका बच्चा एडुकेशन फील्ड में है तो उनको ये सब महसूस होगा तो वो पढ़ाई नहीं करेंगे और आप उनके ऊपर हावी हो जाएंगे कि पढ़ क्यों नहीं रहे हो, ठीक है। और ना तो शायद हो सकता है कि वो लोग कुछ हेडलेस एक्टिविटी करेंगे, थोड़ा ज़्यादा आपको परेशान करेंगे, बच्चा है तो हो सकता है कि ज़्यादा आपको परेशान कर रहे हैं। और बट क्योंकि देखो फिफ्थ हाउस जो है वो रोमांस को भी रिप्रेजेंट करता है, तो आपका आपका जो पूरा फुल फोकस होगा ना वो इस वक्त आपकी ओवरऑल गेन्स, सक्सेस, अचीवमेंट, किस तरह से मुझे प्रमोशन मिलेगा, किस तरह से मुझे लोगों के साथ अपना प्रॉब्लम रिजॉल्व करना है। क्योंकि देखो सेवेंथ हाउस के रूलर जो है वो इलेवेंथ हाउस पे है, ट्वेल्थ हाउस के रूलर इलेवेंथ हाउस में। तो हो सकता है कि इस वक्त आपको किसी एमएनसी से जॉब अपॉर्चुनिटी मिल सकता है, कोई फॉर अगर आप लोग बिजनेस करते हो तो फॉरेन लैंड से या फिर लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस से क्लाइंट्स इस वक्त आपके पास आएंगे, आपको उनके साथ डील करना पड़ेगा और उसके वजह से आपको गेन्स एंड अचीवमेंट आ सकता है। But because of the Ketu क्या हो सकता है कि डीलिंग, मान लो कि आप कोई डील करने की कोशिश कर रहे हो, उस बिजनेस डीलिंग में हो सकता है कि पहले चीज़ें जो है वो प्रॉपरली नहीं हुआ, वो कट हो गया, डील नहीं हुआ, आ, फिर से आप लोग गए, उनको समझाने की कोशिश की, कुछ शायद आप लोगों ने डिस्काउंट वगैरह भी ऐड किया और नेक्स्ट टाइम जो है वो डील हुआ। तो कुछ ना कुछ बाधा इस वक्त आएंगे आपके करियर में, डीलिंग में या फिर डेली वर्क लाइफ के अंदर कुछ कुछ प्रॉब्लम्स इस वक्त आ सकते हैं। बट अगर आप लोग सही तरीके से काम करेंगे, लॉजिकली काम करेंगे, दूसरों की साइकोलॉजी को समझ के काम करने की कोशिश करेंगे, फिर देखेंगे कि इस वक्त आपको सक्सेस मिल रहा है। हो सकता है कि थोड़ा ऑब्स्टेकल्स आएंगे बट सक्सेस भी मिलेगा, ठीक है। और स्पेसिफिकली आपको अपने घर का जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन है ना, उसको बहुत ही केयरफुली लाइक आपको देखना है कि आ, वहाँ पर जो भी सामान रखा हुआ है वो ऑर्गेनाइज्ड वे में रखा है कि नहीं, आ, आपका घर का जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन है वो बहुत ही गंदा दिख रहा है कि नहीं, अगर दिख रहा है तो उसको ठीक करो। और साउथ ईस्ट डायरेक्शन में अगर कोई दीवार है तो उसमें क्रैक है तो उसको ठीक करवाओ, ठीक है। तो वो आपके, क्योंकि देखो वीनस वास्तु के हिसाब से आपके घर का जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन है उसको लाइक उसको रिप्रेजेंट करता है। तो अगर ये पर्टिकुलर डायरेक्शन अगर सही है तो आपके कैश फ्लो में अगर प्रॉब्लम है तो उसका ये एक काइंड ऑफ रेमेडी है एक्चुअली। और रिलेशनशिप में भी देखेंगे कि अंडरस्टैंडिंग अगर पहले बहुत ज़्यादा था तो वो उसका इफेक्ट थोड़ा कम हो रहा है। लाइक अभी आप लोग एक दूसरे को एटलीस्ट सुन रहे हो, समझने की कोशिश कर रहे हो, अभी अंडरस्टैंडिंग फाइनली हो रहा है नहीं हो रहा है वो अलग बात है, ठीक है। तो साउथ ईस्ट डायरेक्शन का आ, मतलब सही तरह से एकदम फिट फाट है, एकदम अच्छा है, वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगर आप लोग कहीं पर अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहे हो, बी केयरफुल, सडनली कोई भी रैंडम एक्शन मत लीजिए, ओके। तो I hope कि आप लोगों को मेरे वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का असेंडेंट Sagittarius यानी धनु है तो वीनस आप लोगों के लिए आपके सिक्स्थ हाउस एंड आपके इलेवेंथ हाउस के रूलर है। वीनस आपके टेंथ हाउस Virgo साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं और आपके Virgo साइन पर ऑलरेडी KETU प्रेजेंट है ट्रांजिट वाइज, यानी वीनस KETU का कंजंक्शन आपके टेंथ हाउस पे बन रहा है। तो देखो, क्योंकि नेचुरली वीनस आपके सिक्स्थ हाउस के रूलर है, वो आपके टेंथ हाउस में है ट्रांजिट वाइज, तो इस वक्त आपके करियर में नेचुरली थोड़े बहुत ऑब्स्टिकल्स आएंगे और स्पेसिफिकली कोई फीमेल एनर्जी इस वक्त आपको आपके प्रोफेशन में इरिटेट कर सकता है, आपको बाधा दे सकता है।
आप लोगों के लिए जानबूझकर ऑब्स्टिकल क्रिएट कर सकता है। ऊपर से KETU भी है, तो नॉट ओनली इस वक्त आपको आपके प्रोफेशन में थोड़े बहुत इरिटेशन फील होंगे, बट आपको डिटैचमेंट भी फील होगा, डिससेटिस्फैक्शन फील होगा, क्योंकि वीनस KETU का ये कंजंक्शन इरिटेशन, डिससेटिस्फैक्शन को जन्म देता है, ये एक एनर्जी क्रिएट करता है। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको सडनली ऐसा महसूस हो रहा है कि मुझे ना ये काम करना ही नहीं है, ये मेरा अच्छा नहीं लग रहा है, मुझे आइदर ये कंपनी चेंज करना है ना तो करेंटली आपका जो भी प्रोफेशन है वो एंटायर प्रोफेशन को आपको चेंज करना है, तो बिल्कुल भी सडनली कोई डिसीजन मत लीजिए, क्योंकि ये हो सकता है कि एक टेम्पोररी एनर्जी है और जैसे ही वीनस Libra साइन पर थर्टीथ नवंबर को मूव कर जाएंगे, धीरे धीरे ये जो चीज़ें हैं, जो डिससेटिस्फैक्शन है वो धीरे धीरे रिजॉल्व हो रहा है। और क्योंकि KETU राहु ने भी अभी अभी अपना साइन चेंज किया है, तो मैंने ऑलरेडी इन दोनों के लिए प्रेडिक्ट प्रेडिक्शन Video बना दिया है, उसका लिंक आपको इस Video के description box and comment section पर मिल जाएगा। तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा आप लोग देख लीजिए। तो हो सकता है कि क्योंकि मतलब अभी अभी जो है वो एनर्जी शिफ्ट हुआ है, तो इस वजह से आपके दिमाग के अंदर कन्फ्यूजन हो रहा है। तो सबसे पहली बात है कि अगर आपके वर्क स्पेस में से आपको निकाला नहीं जा रहा है, यानी ले ऑफ नहीं हो रहा है, तो इमीडिएटली आप लोग अपना नौकरी इस वक्त मत छोड़ो, अनलेस आपको कोई नया अपॉर्चुनिटी मिला है और वो अपॉर्चुनिटी आप लोगों ने देख लिया है कि वो नया कंपनी अच्छा है, तभी आप लोग अपना जॉब छोड़ो। अदरवाइज थोड़ा आप लोग शांति से लॉजिकल अप्रोच लेने की कोशिश करो, क्योंकि वीनस Virgo साइन पर लॉजिकल हो जाते हैं। अगर यहाँ पर आप लोग इलॉजिकली बिहेव करेंगे तो आपको आपका कोई अच्छा तो होगा नहीं, उल्टा लॉस होगा। और क्योंकि वीनस का जो सेवेंथ एस्पेक्ट है वो आपके फोर्थ हाउस में भी आएगा, तो आप लोग अगर कोई भी फोर्थ हाउस रिलेटेड कोई भी काम करते हो, जैसे home, land, real estate, broker, car related कोई भी अगर लाइक लाइक कार मैन्युफैक्चरर या फिर कार के रिलेटेड कोई इंडस्ट्री में आप लोग काम करते हो, इंजीनियर्स हो, या फिर मान लो कि आप लोग बिल्डर्स हो, आप लोग ब्रोकर्स हो, आप लोग home land real estate related कोई भी कंसल्टिंग एजेंसी चलाते हो, food business, restaurant business, hotel hotel and resort business, या फिर uh, आप लोग इंटीरियर होम डेकोरेशन में काम करते हो, कोई भी फर्नीचर बिजनेस है, या फिर मान लो कि कोई भी टिफ़िन सर्विस है एक्सेट्रा, या फिर मान लो कि परफ्यूम है, क्लोथिंग बिजनेस है, कोई भी वीनुशियन बिजनेस के साथ भी अगर आप लोग कनेक्टेड हो, या फिर फोर्थ हाउस रिलेटेड कोई भी बिजनेस, जैसे फोर्थ हाउस जो है वो पॉलिटिक्स के साथ भी कनेक्टेड है, वो गवर्नमेंट के साथ भी कनेक्टेड है, ठीक है। तो अगर ऐसे किसी भी फील्ड में हो तो कोई भी रैंडम एक्शन मत लीजिए। जब भी आपको कोई एक्शन लेना है सोच लो कि उसका रिएक्शन क्या हो सकता है, अगर आपको टाइम लगता है तो आप लोग टाइम ले लो, बट प्रॉपर इन्फॉर्मेशन ना करके, प्रॉपर जानकारी ना लेकर सडन कोई इन्वेस्टमेंट, सडन कोई रैंडम एक्शन मत लो। और इन्वेस्टमेंट इन द सेंस, अगर आप लोग घर खरीदना चाहते हो, कोई ज़मीन खरीदना चाहते हो, कोई गाड़ी खरीदना चाहते हो, उसका जो भी लीगल डॉक्यूमेंट है, पेपर वर्क है, उसका कोई भी इंफॉर्मेशन है, बहुत ही आप लोग देख लो कि वो सब कुछ एकदम ठीक है कि नहीं, एकदम लीगलाइज्ड है कि नहीं, प्रॉपर लीगल वे में काम करो ना तो प्रॉब्लम हो सकता है। ओके, अगर आप लोगों को रेमेडी करना है तो आप लोग माँ लक्ष्मी एंड भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो, क्योंकि माँ लक्ष्मी वीनस के साथ कनेक्टेड है, भगवान गणेश जो है वो KETU के साथ कनेक्टेड है। <clears throat> सामने धनतेरस भी आ रहा है तो आप लोग लक्ष्मी गणेश जी की पूजा कर सकते हो। आप लोग अगर देवी गौरी या फिर पार्वती माँ की पूजा करते हो ऑलरेडी तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि माँ गौरी भी वीनस के साथ कनेक्टेड है अलॉन्ग विथ माँ लक्ष्मी। ओके, एंड डेफिनेटली भगवान गणेश जी तो है ही, तो आप उनको भी पूजा कर सकते हो। और नहीं तो अगर पूजा पाठ नहीं कर सकते हो तो एटलीस्ट वीनस का जो बीज मंत्र है वो आप लोग जाप करो और आपके घर का जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन है उसको क्लीन रखो, क्लियर रखो, ऑर्गेनाइज्ड रखो। अगर दीवार वगैरह में कोई क्रैक है तो उसको ठीक करवाओ, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Capricorn यानी Makar है तो वीनस आप लोगों के लिए एक योगा कारक का प्लैनेट है, क्योंकि क्योंकि वीनस जो है वो आपके fifth house and tenth house के रूलर है। वीनस आपके नाइन्थ हाउस पर ट्रांजिट कर रहे हैं जो कि Virgo साइन है नाइन्थ हाउस में आपके। एंड एक चीज़ देखिए कि KETU भी इस वक्त Virgo साइन पर है, यानी वीनस KETU का कंजंक्शन आपके नाइन्थ हाउस पर बन रहा है। तो सबसे पहले क्योंकि वीनस KETU जो है वो एक ऐसा कंजंक्शन है जो कि आपको मेटेरियल लाइफ से आपको डिटैच करता है और कहीं ना कहीं स्पिरिचुअल लाइफ की तरफ आपको लेके जाने की कोशिश करता है, क्योंकि ओरिजिनली वीनस जो है वो Pisces साइन पर एग्जॉल्टेड है। Pisces साइन कौन है? वो ट्वेल्थ हाउस हाउस में फॉल करता है और वो एक स्पिरिचुअलिस्टिक एक साइन है। तो कहीं ना कहीं वीनस एंड KETU का कंजंक्शन नाइन्थ हाउस में आपको स्पिरिचुअलिटी की तरफ लेके जाएगा, कहीं ना कहीं ये आपको क्वेश्चन करवाएगा कुछ कुछ सेक्शंस में। लाइक मान लो कि कुछ कुछ जगह पे ये आपको रेबेलियस बना सकता है कि अच्छा स्पिरिचुअल आपका आपके रिलीजन में ये ये चीज़ें में शायद आपको एक पर्टिकुलर चीज़ आपको गलत लगेगा या फिर दूसरों के रिलीजन आपको गलत लगने लगेगा। तो ये नेगेटिव साइड ये है, बट पॉजिटिव साइड ये है कि वो आपको स्पिरिचुअलिटी की तरफ लेके जाएगा, स्पिरिचुअल एक्टिविटी की तरफ लेके जाएगा। वो आपको अगर मान लो कि ऑकल्ट एंड मिस्टिकल नॉलेज की तरफ आप लोग कोई पढ़ाई करना चाहते हो तो उसके तरफ आपको लेके जाएगा, वहाँ पर आपको वो हेल्प करेगा। But on the negative side क्या करेगा, हो सकता है कि आप लोग अपने रिलीजन बिलीफ सिस्टम के प्रति इतना ज़्यादा आप लोग लाइक लाइक इतना ज़्यादा आप लोग कठोर हो जाएंगे कि आप शायद दूसरों के रिलीजन को इस वक्त लाइक छोटा कर सकते हो या फिर उनको क्रिटिसाइज़ कर सकते हो, और ना तो वाइस वर्सा। इस वक्त अगर आप लोग कोई भी सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर्स हो या फिर आप लोग मीडिया इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो या फिर कोई और काम करते हो जहाँ पर आप लोगों को बहुत सारे लोगों के साथ डीलिंग्स करना पड़ता है डे टू डे बेसिस, जैसे सेल्स हो गया, डिजिटल मार्केटिंग हो गया, ठीक है, तो ऐसे सेक्शंस में आपको बहुत ही केयरफुली कम्युनिकेट करना है, क्योंकि वीनस का जो सेवेंथ एस्पेक्ट है वो आपके थर्ड हाउस पे जाके गिरेगा। तो इस वजह से क्या होगा कि अगर आप लोगों ने प्रॉपरली ठीक ठाक तरीके से कम्युनिकेट नहीं किया तो आपके कम्युनिकेशन के वजह से हो सकता है कि आप लोग कोई उल्टा सीधा बात कह देंगे या फिर किसी और ना तो कोई सेंसिटिव टॉपिक पे कुछ कह देंगे जिसके वजह से लोग आपको क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं। और ये उन लोगों के लिए ज़्यादा होगा जो लोग मीडिया के साथ कनेक्टेड है, जो लोग ऑनलाइन बिजनेसेस के साथ कनेक्टेड है, उन लोगों के साथ ये सब हो सकता है, ज़्यादा होंगे, ठीक है। और क्योंकि नाइन्थ हाउस जो है फादर, गुरु, टीचर, मेंटर, तो आइदर इस वक्त आपके लाइफ में कोई ऐसा गुरु आ सकता है जो कि कम्प्लीटली अलग बैकग्राउंड से बिलोंग करता है, कम्प्लीटली उनका बिलीफ सिस्टम अलग है, वो शायद किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पे रहते हैं, तो आइदर इस टाइप का कोई गुरु आपको मिल सकता है। और नहीं तो क्या होगा कि आ, आपका जो एग्जिस्टिंग गुरु है, फादर है, टीचर है, मेंटर है, उनके साथ आपका कोई कम्युनिकेशन प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो पढ़ाई के लिए वीनस कुछ कुछ हद तक आपको हेल्प करेंगे, बट उसमें भी कोई ना कोई डिससेटिस्फैक्शन, कोई डिटैचमेंट आपको महसूस हो सकता है, अनलेस और अनटिल वो पढ़ाई किसी ना किसी तरीके से स्पिरिचुअलिटी के साथ कनेक्टेड है, वेदास के साथ कनेक्टेड है, तांत्रा के साथ कनेक्टेड है, एस्ट्रोलॉजी के साथ कनेक्टेड है, या फिर कोई ना कोई रिलीजन के साथ कनेक्टेड है, वहाँ पर वीनस आपको इस वक्त हेल्प कर सकते हैं, ठीक है। रिलीजन इन द सेंस जो धर्म ग्रंथ होता है, अगर आप लोग वो सब पढ़ ले पढ़ रहे हो तो ठीक है, क्योंकि वीनस जो है वो स्पिरिचुअलिटी की तरफ आपको लेके जा सकता है with Ketu specifically in the ninth house. Although Venus debilitated है तो यहाँ पर काफ़ी लोग ये बोल सकते हैं कि अच्छा वीनस तो डेबिलिटेटेड है, जब वीनस डेबिलिटेटेड होते हैं तो वो तो मेटेरियल बन जाते हैं, क्योंकि Virgo साइन जो है वो ओरिजिनल कालपुरुष कुंडली में सिक्स्थ हाउस में है। पर आपको एक चीज़ समझना पड़ेगा कि KETU भी कनेक्टेड है वीनस के साथ, और साथ ही में वीनस जो है वो नाइन्थ हाउस पर है, तो हाउस का एनर्जी भी तो मैटर करता है। यहाँ पर KETU एंड नाइन्थ हाउस का एनर्जी डोमिनेटिंग है, उसके बाद ना Virgo साइन आता है। तो इस वजह से हो सकता है कि जैसे मैंने कहा Virgo साइन है तो मैंने बोला कि कुछ कुछ हद पे क्या होगा कि लोग आपको क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं, आप लोगों को क्रिटिसाइज़ करेंगे, हो सकता है कि आप रिलीजन बिलीफ सिस्टम किसी और का रिलीजन को आप क्रिटिसाइज़ कर रहे हो, तो ये सब तो कुछ कुछ तो मैंने नेगेटिव बोला ही जो Virgo, क्योंकि वो Virgo साइन जो है वो एनालिसिस को रिप्रेजेंट करता है, तो आप एनालिसिस कर रहे हो कि इसके रिलीजन में क्या होता है, मेरे रिलीजन में क्या हो रहा है, कौन कौन सा चीज़ आपको अच्छा लग रहा है, कौन चीज़ आपको ख़राब लग रहा है, तो वो पार्ट तो है ही।
ठीक है, अगर आप लोगों को रेमेडी करना है तो आप लोग कोई ना कोई स्पिरिचुअल एक्टिविटी कर, कर सकते हो। स्पेसिफिकली माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो, इससे आपको फ़ायदा होगा। अगर आप लोग पूजा पाठ नहीं कर सकते हो तो वीनस का बीज मंत्र जाप कर सकते हो। एंड डेफिनेटली अपने घर का जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन है उसको क्लीन रखो, उसको ऑर्गेनाइज्ड वे में रखो। लाइक कोई भी सामान है तो उसको ऑर्गेनाइज्ड वे में रखो। और अगर दीवार वगैरह में क्रैक्स है या फिर कोई भी लाइक टूटा फूटा सामान है तो वहाँ से हटा दो, क्रैक्स को ठीक कर लो, ठीक है, इससे भी आपको फ़ायदा होगा। तो आई होप कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Aquarius यानी Kumbha है तो वीनस आप लोगों के लिए एक योगाकार का प्लैनेट है, क्योंकि वीनस आप लोगों के लिए आपके केंद्र एंड त्रिकोण यानी आपके फोर्थ हाउस एंड आपके नाइन्थ हाउस दोनों के रूलर है। वीनस आपके एट्थ हाउस पर Virgo साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं, जहां पर KETU भी प्रेजेंट है एंड Venus Virgo साइन पर Debilitated है, ठीक है। तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल ये एक ऐसा टाइम है जहाँ पर अगर आप लोग ऑकल्ट एंड मिस्टिकल नॉलेज को लेकर पढ़ाई करना चाहते हो, only in that particular case Venus आपको हेल्प करेंगे। अगर आप लोग कोई तांत्रा प्रैक्टिशनर्स हो, कोई भी स्पिरिचुअलिस्ट हो, स्पिरिचुअल फील्ड में काम करते हो, ऑकल्ट एंड मिस्टिकल नॉलेज सीख रहे हो, या फिर आप लोग खुद ही एस्ट्रोलॉजर हो, टैरो कार्ड रीडर हो, तो इस सेक्शंस में आपको हेल्प मिलेगा, आपको सपोर्ट मिलेगा from both Venus and Ketu. और अगर इससे कुछ भी अलग है, जैसे कोई भी वीनुशियन इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो, कोई भी अदर इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो, आपको कहीं ना कहीं यहाँ पर थोड़े बहुत ट्रबल्स दिखाई देंगे। स्पेसिफिकली आपके फैमिली मेम्बर्स के साथ आपका रिलेशनशिप इस वक्त बहुत ही ज़्यादा ups and downs, ups and downs ऐसा होगा। कभी कभी आप लोग बहुत ज़्यादा अटैच्ड फील करेंगे, कभी कभी डिटैच्ड फील करेंगे, ठीक है, क्योंकि वीनस आपके फोर्थ हाउस के रूलर है, वो आपके एट्थ हाउस पर है। ऐसा भी हो सकता है कि आपके करियर के वजह से सडनली आपको अपना घर छोड़कर किसी लॉन्ग डिस्टेंस प्लेस पर कुछ दिनों के लिए ही सही पर आपको जाना पड़ रहा है, और वो सडनली होगा, आपको पहले से पता नहीं होगा। आइदर आप लोगों को जाना पड़ेगा, नहीं तो आपके परिवार में से किसी को ऐसे ट्रैवल करना पड़ेगा सडनली। वो भी अगर ऑलरेडी इनहेरिटेंस को लेकर कोई आर्ग्यूमेंट चल रहा है तो यहाँ पर वो और भी ज़्यादा वर्स्ट होने वाला है। लाइक इनहेरिटेंस को लेकर अगर ऑलरेडी कोई कोर्ट केस चल रहा है, कोई फैमिली के अंदर इशू चल रहा है, तो वो और भी ज़्यादा बिगड़ेगा वो हालात, ओके, क्योंकि वीनस KETU का कंजंक्शन कहीं ना कहीं एक सेपरेशन, डिससेटिस्फैक्शन, डिटैचमेंट को रिप्रेजेंट लाइक जनरेट करता है, ऐसे इमोशंस को जनरेट करता है, ऐसे सिचुएशन को जनरेट करता है।
तो ख़ास करके अपने परिवार वालों के साथ आपको अगर साथ में रहना है, अगर मिलजुल के रहना है, रिलेशनशिप अगर ख़राब नहीं करना है, तो कहीं ना कहीं आपको उनके साथ एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। और उनको भी आप लोग इस तरह से लॉजिकली अप्रोच करो ताकि वो लोग भी आपके साथ एडजस्ट करें। ऐसा नहीं है कि वीनस, देखो Virgo साइन पर वीनस बहुत ज़्यादा लॉजिकल हो जाते हैं, तो वहाँ पर आपको लॉजिकली अप्रोच लेना पड़ेगा हर काम के लिए, अदरवाइज़ वो आपको हेल्प नहीं कर पाएंगे। और अगर आपको घर में शांति चाहिए, सुख चाहिए, समृद्धि चाहिए, तो आप लोग इस वक्त माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश की पूजा कर सकते हो, यानी लक्ष्मी गणेश जी की पूजा कर सकते हो, क्योंकि माँ लक्ष्मी जो है वो वीनस के साथ कनेक्टेड है और भगवान गणेश जी जो है वो KETU के साथ कनेक्टेड है। तो साथ सामने धनतेरस भी आ रहा है, तो काफ़ी सारे लोग जो है वो लक्ष्मी गणेश जी की पूजा करते हैं। तो आप लोग इस वक्त अगर लक्ष्मी गणेश जी की पूजा करेंगे तो बहुत अच्छा आपको फ़ायदा मिलेगा और सुख शांति भी रहेगा। हम में से बहुत सारे लोगों को लगता है कि माँ लक्ष्मी सिर्फ धन संपत्ति की देवी है, पर ऐसा नहीं है। माँ लक्ष्मी ओवरऑल प्रॉस्पेरिटी को रिप्रेजेंट करता है, आई मीन करती है। तो माँ लक्ष्मी को पूजा करने से घर में सुख शांति भी सुख सुख शांति और समृद्धि, ये तीनों चीज़ें ही आते हैं एक साथ। ओके, एंड भगवान गणेश ऑलरेडी विघ्नहर्ता गणेश है, तो वो किसी ना किसी तरीके से आपको हेल्प करेंगे, गाइड करेंगे। अगर आप अपने लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, चाहे वो पर्सनल लाइफ में हो, प्रोफेशनल लाइफ में हो, ये आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे इस दौरान, ठीक है। एंड डेफिनेटली आपको लोगों के तरफ, स्पेसिफिकली अपने परिवार के तरफ क्रिटिकल एंड जजमेंटल नहीं बनना है। चीज़ों को आप लोगों को समझना पड़ेगा, दूसरों के पर्सपेक्टिव को भी समझना पड़ेगा और इस वक्त क्रिटिसिज्म को अवॉइड कीजिए। एंड अगर आप लोगों को कहीं पर भी अपना पैसा इन्वेस्ट करना है, बहुत ही सोच समझ करके इन्वेस्ट कीजिए। अगर ज़रूरत पड़ता है तो किसी फाइनेंशियल एडवाइज़र से आप लोग एडवाइस लीजिए, तब जाके आप लोग इन्वेस्ट कीजिए, ना तो प्रॉब्लम हो सकता है। ओके, तो I hope कि आप लोगों को मेरे Video एंड गाइडेंस पसंद आया है। अगर Video अच्छा लगा तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिए, channel को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you. तो अगर आप लोगों का लग्न यानी असेंडेंट Pisces यानी Meen है, तो वीनस आप लोगों के लिए आपके थर्ड हाउस एंड आपके एट्थ हाउस के रूलर है। वीनस आपके सिक्स्थ हाउस Virgo साइन पर ट्रांजिट कर रहे हैं, जहाँ पर KETU ऑलरेडी प्रेजेंट है। तो देखो वीनस KETU का ये जो कंजंक्शन है ना, वो आपके seventh house of marriage, partnership, relationship, business, in contract base जो भी काम है, इन चीज़ों के ऊपर पड़ रहा है, मास पीपल इन जनरल। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप लोग बिजनेस करते हो और अगर वो किसी ना किसी तरीके से सोशल मीडिया के साथ कनेक्टेड है, जहाँ पर आप लोग बहुत सारे लोगों के साथ डीलिंग्स करते हो, आपको बहुत ही केयरफुली कम्युनिकेट करना है, क्योंकि वीनस आपके थर्ड हाउस के रूलर है, वो आपके सेवेंथ हाउस पर आ रहे हैं, जो कि मास पीपल को रिप्रेजेंट करता है एंड KETU क्रिटिसिज्म को रिप्रेजेंट करता है। तो अगर आप लोगों ने, आप लोग बिजनेस कर रहे हो और बहुत ज़्यादा आप लोग कम्युनिकेट कर रहे हो, तो बिजनेस में क्या क्या आप लोग नया चेंजेस ला रहे हो, साथ ही में आप लोग किस तरह से बात कर रहे हो, इन दोनों चीज़ों की तरफ आपको बहुत ही ध्यान देना पड़ेगा।
न तो लोग आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे। अगर आप लोग मीडिया इंडस्ट्री के साथ कनेक्टेड हो, बी वेरी केयरफुल कि आप लोग क्या बोल रहे हो, लोगों के प्रति क्या जजमेंट आप लोग पास कर रहे हो, आप लोगों का एक्शन क्या है, दूसरों के किसी काम के प्रति आप लोग रिएक्शन क्या दे रहे हो, बी वेरी केयरफुल, ठीक है। अभी क्योंकि देखो सेवेंथ हाउस जो है वो मैरिज, पार्टनरशिप, रिलेशनशिप को रिप्रेजेंट करता है, तो ये एक ऐसा टाइम है जहाँ पर जहाँ पर अगर आप लोग रिलेशनशिप में हो, रियल आपको टेस्ट देना पड़ेगा और वो टेस्ट वीनस लेंगे। क्योंकि देखो वीनस वर्गो साइन पर बहुत ही ज़्यादा लाइक क्रिटिकल होते हैं, एनालिटिकल होते हैं, बहुत ही ज़्यादा रियलिस्टिक होते हैं, लॉजिकल हो जाते हैं। तब वीनस ऐसा नहीं है कि ओके प्यार में मैं तो मर ही मर भी सकता हूँ, तुम्हारे लिए चांद तारे ला सकता हूँ, ऐसा नहीं होता है। वीनस फिर बहुत ज़्यादा वर्गो साइन पर लॉजिकल हो जाते हैं। केतु नेचुरली डिटैचमेंट को रिप्रेजेंट करता है, केतु डिससेटिस्फैक्शन को भी रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि केतु मंक है, केतु मोक्षकार का है। केतु को मेटेरियल चीज़ों के तरफ, केतु को रिलेशनशिप के तरफ कोई अट्रैक्शन नहीं है। तो दोनों जब आते हैं एक दूसरे के साथ तो क्या होता है कि कहीं ना कहीं आप, आपको अपने रिलेशनशिप में ना सडनली ऐसा लगने लगेगा कि ये ना मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, शायद हम लोग कंपैटिबल नहीं है। आपको ऐसा लग सकता है कि आ, मेरा मान लो कि बहुत ज़्यादा आपका पार्टनर किसी एक सिचुएशन की वजह से आपको बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ कर रहा है या फिर बहुत ज़्यादा जजमेंटल हो रहा है हो रहे हैं आपके प्रति, आपको सडनली उनके प्रति बहुत ज़्यादा डिससेटिस्फैक्शन फील होगा। सडनली लाइक आपको ऐसा लगेगा कि ये तो इंसान मेरे लिए अच्छा है ही नहीं, ठीक है। अभी अभी ऐसा नहीं है कि आप लोग टॉक्सिक इंसान हैं, आपको पता है कि वो इंसान टॉक्सिक है फिर भी आप मेरा ये वीडियो देख रहे हो, आपको लग रहा है कि वो शायद टेम्पोररी है, ऐसा नहीं है। जो लोग टॉक्सिक है वो थ्रू आउट कोई मतलब कैसा भी क्यों ना ट्रांजिट हो, वो लोग टॉक्सिक बिहेवियर ही करेंगे। बट मान लो कि आपका पार्टनर पहले बहुत अच्छा अच्छी तरीके से आपके साथ बिहेव करता था, सडनली ये सब प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, तो आपको समझना पड़ेगा कि ये ट्रांजिट का इफेक्ट है। आपको बहुत ही, अगर मान लो कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में कोई आर्ग्यूमेंट हो रहा है, डिससेटिस्फैक्शन है, डिटैचमेंट क्रिएट हो रहा है, धीरे धीरे आप लोग दूर हो रहे हो एक दूसरे से, तो कहीं ना कहीं आपको समझना पड़ेगा कि आइदर आप दोनों के रिलेशनशिप के अंदर थोड़ा स्पेस चाहिए, थोड़ा हीलिंग की ज़रूरत है, और नहीं तो अगर कोई सीरियस प्रॉब्लम हो रहा है, आर्ग्यूमेंट बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो आप दोनों को ही क्लियर कट कम्युनिकेशन करना पड़ेगा, क्लियरली एक दूसरे के साथ बात करके सिचुएशन को समझना पड़ेगा एक दूसरे का। उस हिसाब से आपको कोई ना कोई लॉजिकल सिचुएशन, कोई लॉजिकल उसका सोल्यूशन आपको निकालना पड़ेगा। दोनों को ही सिचुएशन के हिसाब से कम ज़्यादा एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। और यही आप लोगों का टेस्ट है जो वीनस केतु एक दूसरे के, वीनस केतु कंजंक्शन आपके सेवेंथ हाउस में लेगा।
ओके, अगर आप लोग सिंगल हो तो इस वक्त हो सकता है कि पास्ट लाइफ से कोई लव इंटरेस्ट आपके लाइफ में आ सकता है, ठीक है। पास्ट लाइफ में इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि KETU पास्ट लाइफ को रिप्रेजेंट करता है, ओके, एंड वीनस रिलेशनशिप है, तो कोई भी नया बिजनेस पार्टनर है, कोई भी नया रिलेशनशिप आपके लाइफ में आ रहा है तो मोस्ट डेफिनेटली उसका आपके पास्ट लाइफ के साथ कोई ना कोई कनेक्शन है। और आइदर वो इंसान आपके लाइफ में आकर कोई अच्छा काम करेगा, आपको मतलब आपके लाइफ को सुधारने में आपको हेल्प करेगा, ना तो एटलीस्ट आप खुश होंगे उनके साथ। ऐसा लगेगा ना कि आप उनको पहले से ही जानते हो, पहले ही एक दो मीटिंग्स में ही आप लोग बहुत ज़्यादा क्लोज हो जाएंगे। पर अगर आपका चार्ट इस वक्त अच्छा रिले अच्छा लाइक रिजल्ट की तरफ इंडिकेशन नहीं दे रहा है, specifically in terms of relationship, तो क्या हो सकता है कि वो ऐसा भी हो सकता है कि वो आपका कोई पास्ट लाइफ एनिमी है जो इस लाइफ में आपका ऐसा गर्लफ्रेंड या फिर बॉयफ्रेंड बन के आपके रिलेशनशिप में आ रहा है, और वो कुछ ना कुछ आपके नोइंगली और अननोइंगली कुछ ना कुछ आपके लाइफ में बिगाड़ के फिर जाएंगे। तो अगर रिलेशनशिप में जा रहे हो इस वक्त या फिर शादी के लिए पार्टनर ढूंढ रहे हो, बी वेरी केयरफुल और इमीडिएटली जंप मत करो रिलेशनशिप में, थोड़ा टाइम लो, एक दूसरे को समझने की कोशिश करो, एक दूसरे के बैकग्राउंड को समझने की कोशिश करो, उसके बाद आप लोगों को कोई डिसीजन लेना है। एकदम रिलेशनशिप में कूदना नहीं है कि अच्छा मुझे तो ऐसा एक अट्रैक्शन लग रहा है, इसका मतलब शायद आ, कुछ अच्छा है, तो वो अट्रैक्शन आपके पास्ट लाइफ की वजह से है, ठीक है, क्योंकि नेचुरली वीनस KETU जो है वो अट्रैक्शन नहीं देता है। तो अगर आपको अट्रैक्शन लग रहा है तो मतलब कुछ है, आइदर वो पॉजिटिव है ना तो नेगेटिव है, बट कुछ एक है। आपको केयरफुली डिसीजन लेना है। बिजनेस में भी अगर आप कोई नया पार्टनर ढूंढ रहे हो, बी केयरफुल, थोड़ा संभल के और चीज़ों को लीगली करने की कोशिश करो। कोई भी बिजनेस कॉन्ट्रैक्ट अगर साइन कर रहे हो और मान लो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी आपको कोई डिसीजन लेना है, तो प्रॉपरली सारे इन्फॉर्मेशन चेक कर लो, लीगल वे में सब काम करो, ना तो प्रॉब्लम हो सकता है। और इस वक्त आप दूसरों को क्रिटिसाइज़ करेंगे, दूसरे भी आपको क्रिटिसाइज़ करेंगे, क्योंकि वीनस KETU अगर आपके सेवेंथ हाउस में है तो, तो वीनस का जो सेवेंथ एस्पेक्ट है वो आपके लग्ना पे है। तो इस वक्त कहीं ना कहीं आप भी लाइक अपने आप से भी डिटैचमेंट हो, होगा, कहीं ना कहीं आपको खुद का ही एनर्जी समझ में नहीं आएगा। तो इस वक्त अगर इस ये सब कुछ हो रहा है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग थोड़ा अगर खुद लाइक सेल्फ डाउट अगर हो रहा है, अननेसेसरी आप लोग कुछ ना कुछ उल्टा सीधा रैंडम सोच रहे हो, तो थोड़ा आपको अपने दिमाग को शांत करने की ज़रूरत है। तो उस वक्त आप लोग मेडिटेशन कर सकते हो, क्योंकि KETU मेडिटेशन को रिप्रेजेंट करता है। वीनस भी कहीं ना कहीं लाइक क्योंकि वीनस Pisces साइन पर एग्जॉल्टेड होते हैं नेचुरल कालपुरुष कुंडली में, तो डेफिनेटली वीनस भी स्पिरिचुअलिटी को रिप्रेजेंट करते हैं, डिवोशन को रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर इस वक्त आप लोग थोड़ा मेडिटेशन करेंगे तो अपना दिमाग आप लोग शांत कर पाएंगे, अपने इमोशंस पे आप लोग थोड़ा कंट्रोल ला पाएंगे, और अगर मान लो कि पैसों की कोई प्रॉब्लम चल रही है या फिर रिलेशनशिप में घर के अंदर कोई प्रॉब्लम चल रहा है तो आप लोग लक्ष्मी गणेश जी की पूजा करो, माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश इन दोनों की पूजा करो। और अगर पूजा पाठ नहीं कर सकते हो तो एटलीस्ट वीनस का बीज मंत्र आप लोग जाप कर सकते हो वीनस को स्ट्रॉन्ग करने के लिए। और अपने घर का जो अगर रिलेशनशिप में सच में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है तो एटलीस्ट चेक करो कि अपने घर का जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन है तो वो कैसा है। अगर वहाँ पर बहुत ज़्यादा, अगर वहाँ पर बहुत ज़्यादा क्लटर है, मैल है, धूल मिट्टी है, चीज़ें जो है बिखरा पड़ा हुआ है, तो उसको ठीक करो पहले, साफ़ सफाई करो, चीज़ों को ऑर्गेनाइज्ड वे में रखो। और अगर दीवार में क्रैक्स है, ज़मीन पे होल वगैरह है तो उसको ठीक करो पहले, क्योंकि घर का जो साउथ ईस्ट डायरेक्शन है ना वो वीनस रूल करता है। तो अगर उस डायरेक्शन में प्रॉब्लम है तो डेफिनेटली रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आएंगे, ठीक है। तो I hope कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो एंड गाइडेंस अच्छा लगा है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए and thank you so much for watching my video. Thank you.